प्रियागरा से वापस नहीं आ पाया था और वापस आया भी तो बड़ी ठंडे थी और पढ़ाने के सिचुवेशन में मैं नहीं था तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं पैसे वैस कि ये पांचवी क्लास होगी चार क्लास मैं आप सबको पढ़ा चुका हूँ और हम लोग पैसिफ वाफ हाड पढ़ चुके हैं पैसिव वाफ हू पढ़ चुके हैं आज हम पढ़ा पढ़ा हैं और passive of which इन दोनों concept को पढ़ना बहुत जरूरी है और मैंने कहा कि topic के साथ हम लोग पढ़ेंगे कौन-कौन सा topic कैसे पढ़ाया जाता है क्या रहेगा तो आपको कैसे question को solve करना है ये सारी चीजें हम आज की class में discuss करेंगे तो मैं चाहूँगा कि सारे बच्चे जो हैं copy pen के साथ बैठें ताकि एक-एक concept उनको easily समझ में आए ठीक है चलिए फटा-फट copy pen के साथ ready हो जाई क्योंकि मैं पढ़ाने जा रहा हूँ passive of whose अगला जो topic है वो है passive of whose passive of whose यही हमारा topic है passive of whose इस पे थोड़ा सा ध्यान देंगे क्योंकि यह possessive case होता है passive of whose यह possessive case है और इसको समझना बहुत ही जरूरी है तो चलिए एके कर गे हम समझते हैं इसके दो concept होते हैं whose का जो जब भी question आएगा whose से आपके सामने जब भी questions लिखेंगे तो लिखेगा दो तरीके से आपको बनाना भी होगा उसको दो तरीके से तो कब दो तरीके से बनेगा और कब एक तरीके से बनेगा इन दोनों तरीकों पे हम बात करते हैं तो जड़ाः पहले मैं समझा देता हूँ पहला formula क्या है इसका पहला formula है कि सबसे पहले आपको question में क्या दिखाई देगा आपको दिखाई देगा who's और who's जब भी आएगा दोस्तों तो याद रखेगा इसके बाद कोई न कोई down जरूर होगा और वो noun या तो singular हो सकता है या तो फिर plural हो सकता है लेकिन who's के बाद यहाँ पे noun compulsory रहेगा noun अगर नहीं रहेगा तो who's से कभी आपके सामने question put up नहीं किये जाएंगे याद रखेगा who's रहेगा तभी जब यहाँ पे noun रहेगा no noun no who's ठीक यह पहला तरीका मैं बता रहा हूँ यहाँ पे आगया do और यहाँ पे आगया does आपको याद रखना होगा कि जब भी हम who's का पैसी बराएंगे तो who's के बाद noun तो compulsory रहेगा do does भी रहेगा अगर do does रहेगा तब कैसे बराएंगे और do does नहीं रहेगा तब कैसे बनाएगे यह दो तरीके हैं उसके बाद यहाँ पे आएगा subject क्या आएगा यहाँ पे आएगा subject और इसी subject के coding आपको do लगाना है और इसी subject के coding आपको क्या लगाना है does लगाना है ठीक है यहाँ वाले noun से आपको को बता दूँ कि जब भी passive of whose हम लोग पढ़ेंगे तो passive of whose के साथ यहां पर कोई ना कोई नाउन कराना जरूरी है वो नाउन या तो singular form में होगा या फिर plural form में होगा यहां पर यहां तो do रहेगा या तो does रहेगा और यहां पर do does का according इस नाउन के according नहीं होगा बलकि यहां प रखिएगा उसका passive वैस कितने तरीके से बनेगा एक तरीके से बनेगे एक तरीके से बनेगा और जब do does नहीं रहेगा तो दो तरीके से बनेगा जैसे कि what वाले में हुआ था अब इसका answer जब आप करोगे ना जब आप इसका answer करोगे तो क्या होगा सबसे पहले यहां पे ज जाएगा, हो गया copy, और अगर दोनों copy हो गया, तो यहाँ पे अगर noun singular है, यहाँ पे noun अगर singular है, तो अब आपको क्या लगाना होगा, is, और यहाँ पे noun यदि plural है, तब आपको यहाँ पे क्या लगाना होगा, आर लगाना होगा, यानि plural के साथ आपको क्या लगाना होगा, आ और singular के साथ आपको क्या लगाना होगा is और यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे जो verb रहेगी उस verb को आप पहुचा देंगे किस form में third form में पहुचा देंगे और यहाँ पे जो subject होगा वो चला जाएगा विटा by object में किस में चला जाएगा? by object में चला जाएगा तो ये आपके question का answer बनने का एक single तरीका होगा question के answer बनने का एक simple तरीका होगा समझ बहा आ गई बात? अगर समझ में आ गई हो तो ऐसे नहीं समझते है पहले हम question करते हैं, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ सबसे पहले मैं आपको एक active voice का question देता हूँ और अगर समझ लीजे यहां पे आ गया who's, उसके बाद आ गया who's, s-o-n, who's son, sons कर लेते हैं यहां पे, ठीक है, और यहां पे मैंने कर लिया plural का, who's sons, उसके बाद आ गया does, उसके बाद आ गया he, उसके बाद आ गया beat, एक के करके इस question को ध्यान देजिए, सबसे पहले अगर यहां पे who's आ गया, तो मैंने कहा कि who's के बाद यहां पे noun काना compulsory है, noun आ गया न, मैंने यह भी कहा कि noun singular भी हो सकता है, और plural भी हो सकता है, तो मैंने plural लख लिया है, यहां पे does मैंने लगाया है, यहां पे plural है तो यहां यहां पे does और इस does का according, इस संस के according नहीं हुआ है, यहां पे singular subject है, इसलिए यहां पे क्या या है, does, और यहां पे क्या आ गया है, यहां पे आ गया है, वर्ब, यानि यह total concept इसी वाले concept पर आधारीत है, यह जो question है, इसी concept पर आधारीत है, अब ज़रह इसका आप answer बनाओग तो यहां पे अगर यहां पे संस है, तो आप यहां पे संस को क्या कर लो, कौपी कर लो, उधर क्या दोनो, और मैंने कहा कि अगर यह noun singular है, तो क्या लगाना है, इस और plural है, तो क्या लगाना है, आर, अब यहां पे संस plural है, तो यहां पे हम क्या use करेंगे, आर use करेंगे, फि तो यहाँ पर ही किस में change हो जाएगा, ओ हम में change हो जाएगा, यह आपका question है, बन्के तैयार हो गया, समझ्ञे में آगया, मैंने क्या किया, हूस्ण को copyright किया, इसके साथ आने वाला जो noun है, हूस्ण को copyright किया, हो गया, अगर यहाँ पर plural है, प्लूरल है तो यहाँ पर हमने क्या लगा लिया यहाँ पर जो रहेगा उसके according आप क्या लगाओगे इस या आर अगर यहाँ पर sun रहता तो यहाँ पर क्या लगा लेते इस अब यहाँ पर हो गया plural और यह plural हो गया तो यहाँ पर भीट का third form कौन सा होगा, भीटेंड क्योंकि helping word के बाद क्या आती है, helping word के बाद ही word आती है, और passive ars में word किस form में राती है, तो हमेशा अपने तीसरे form में राती है, और अगर ही है तो किस पर बतल गया, वो by him में change हो गया, यह हमारा answer बनके ready हो गया, ठीक है ना एक बार इसको नोट कर लीजिए फिर मैं आता हूँ तो इसके दूसरे एक्जामपल्स आपको बताता हूँ फटा फट करेंगे ठंडी बहुत है अपने आपको बचा के रखना जरूरी है आप लोगों से मैं यहीं चाहूँगा कि एकदम काईदे से इत्मिनान से बैठ के उसको पढ़ा करिए क्योंकि एकदम विजिबिल्टी कम है सामने तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है यह बादल है एक दिन मौसम ठीक वा उसके बाद फिर से वही हाल है चलिए मैं आप सबको बता दू कानपूर में 40 लोगों की हार्ट अटेक से मौत हो चुकी है क्योंकि ठंडी इतनी है और ठंडी में जो ब्लट सर्कुलेशन होता है कम होता है इसलिए हिर्दय कती रुकने के चांसे बहुत ज़्यादा रहते हैं चलिए अब ज़रा हम आगे आते हैं पैसिव फूस पढ़ रहा है दोस्तो आरे ये बात समझ में ना और पैसिव फूस को कैसे आप लोग त्यार करेंगे ठीक है अब ज़रा चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरा एक्जामपल मैं आप सबको देना चाहूंगा और दूसरा एक्जामपल क्या है ज़रा ध्यान दे अगर माल लीजिए कि अगर यहाँ पे दोस्तों आगया डबलू एच ओएसी हूज यहाँ पे आगया एसो एंसन उसके बाद आगया डू उसके बाद आगया दे सी एडवल एल कॉल जो फॉर्मूला मैंने आपको अभी बताया उसी फॉर्मूले पर मैं आपको कॉश्ण दे रहा हूं उसको ज़रा समझने की कोशिस करिए अगर यहाँ पे एक्टिव आ गया तो और यह पेसी नागया अगर एक्टिव आ गया तो पैसी बनाना है मैंने कहा कि अगर हूज आएगा तो हूज के बाद आपको उसको क्या करना है आपको इस पहले को आप इस पहले वाले को दूसरे वाले को कॉपी कर लेंगे मैंने कहा कि अगर यह singular है तो आप इस लगाएंगे और plural रहेगा तो आर अब यहाँ पर यह singular सन singular है तो हमने यहाँ पर क्या लगा लिया इस अगर संस रहा तो अभी आपने पीछे क्या लगाया था आर लगाया था ना इस यह मतर यह call है यहाँ पे तो c a double led called क्या आगया यहाँ पे called यह verb अपने किस फर्म में चली गई third form में उसके बाद आगया by और अगर do है तो sorry isicady day है तो यहाँ पे आप दे किसमें चेंज कर लेंगे आप इसमें चेंज कर लेंगे day में यह आपका आंसर क्या हो गया ready हो गया यानि singular to plural plural to singular आपको manage करना है किस के उब हम use करने जारा है अगर suns था वहाँ पे तो हमने यहाँ पे r लगाया लिए लेकिन यहां पिसन है तो क्या लगा लिए इस लगा दिया ठीक है ना कुछ और examples लेते हैं examples यह है कि पहला आपको मैं example दे रहा हूँ यह तीसरा example है अगर माल लीजे यहां पे आ गया whose उसके बाद आ गया B O K S books उसके बाद आ गया dudge उसके बाद आ गया c और उसके बाद आ गया b u y वो कौन सी पुस्तके खरिती है वो किसकी पुस्तके खरिती है समझ गए आप लो अब ज़रा इसका answer मैं आप सबसे जानना चाहूँगा कि अगर इसका answer मैं आप सबसे पूछू तो answer क्या बनाएंगे तो सबसे पहला है कि यहां पे आप सबने क्या बना लिया डबलू एच ओएसी हूस बना लिया पहला अगर यहां पे books है तो आपने यहां पे क्या कर लिया आपने यहां पे कर लिया books यानि पहला दूसरा आपने क्या कर लिया copy कर लिया मैंने कहा कि copy करने के बाद ये दूसरा वला है उसके according आपको helping verb यूज़ करना है तो books यहाँ पे कैसा noun है? plural noun है अगर plural noun है तो यहाँ पे क्या लगाएंगे हम हम यहाँ पे लगा देंगे r plural हो गया helping verb के बाद आती है verb जो अपने किस form मेराती है third form में तो यहाँ पे by का third form क्या लगा लेंगे, यह आपका अंसर है, तो यह easily आप आसारी से बना सकते हैं, कोई आपको problem होने वाली नहीं है, ठीक है न, चलिए, अगर यह हो गया, तो ज़र आप बढ़ना चाहूंगा आगे, और आपको बताऊंगा कि who's का passive, जब do does नहीं रहेगा, जब यहाँ पे do और जब कर देंगे, तो उसका passive दो तरीके से बनेगा, कैसे बनेगा, ज़रा मैं आप सब को बताता हूं, पहले उसका formula मैं देना चाहूंगा, और जैसे formula दे दूँगा, उसके बाद आपको उसके examples बताऊंगा कि उसके examples आप कैसे solve कर सकते हैं, ठीक है न, चलिए, अब ज़रा हम यहां पे आ गया हो डबलू एच ओएसी हूस, हूस के बाद मैंने कहा कि आपको यहां पे कोई ना कोई नाउन जरूर मिलेगा, यह नाउन या तो singular होगा, या तो फिर कैसा होगा, प्लूरल होगा, ठीक है, अब यहां पे क्या मिलेगा, कि अगर आपको यहां पे मिलता है व आउन singular जब होगा तो उस वर में या तो s लगा होगा, उस वर में या तो es लगा होगा, या उस वर में क्या लगा होगा, ies, और अगर वर्ब प्लूरल, अगर subject प्लूरल होगा, तो आपको रखना होगा वर्ब का कौन सा form, first form, ठीक, और इन दोनों के बाद आपको एक मिल जाएगा यहाँ पे object, क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा आपको object, समाझ गया ना, अब ज़रा आप देखके बताओ, कि हूस के बाद यहाँ पे पहला और दूसरा यह तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे डूडस गायब है, यहाँ पे कहीं डूडस नहीं है, और जब डूडस नही नहीं रहेगा, तो उसका पैसे कितने तरीके से बनाएंगे, तो दो तरीके से बनाएंगे, ठीक है, कैसे, तो ज़रा इसका आंसर बनाते हैं, इसका ज़रा आंसर बनाते हैं, और समझते हैं, कैसे बनाना है, सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, तो आप पहले की तरह हूस क को कॉपी कर लेंगे उतर गया यानि यह पहला वाला कॉपी कर लिया यहाँ पे जो नाउन रहेगा उस नाउन को आप क्या करिएगा कॉपी कर लीजिएगा पहला दूसरा उतर गया और पहला दूसरा कॉपी करने के बाद यह पहला और दूसरा दोनों क्या हो गया कॉपी और आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, आप यहाँ पे easy लिख सकते हो, आप यहाँ पे m लिख सकते हो, और आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, आप यहाँ पे लिख सकते हो, r, यानि अब तीनों helping verb का इस्तमाल आप कर सकते हैं, is भी कर सकते हैं, m भी कर सकते हैं, r भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे जो subject बनाएंगे हम उस subject के according आप यहाँ पे ease कर लोगे आप यहाँ पे m कर लोगे और आप यहाँ पे क्या कर लोगे आर कर लोगे हो गया और अब यहाँ पे आप क्या करोगे कि आप यहाँ पे लिखोगे अपनी जो वर्ब रहेगी अपनी जो वर्ब रहेगी उस workbook किस form में भेजूगे आप 3rd form में और 3rd form में भेजने के बाद, last में आप क्या लगा दोगे? लास्ट में आप लगा दोगे by agent ये आपका पैसे बनाने का तरीका है, समझ गए न? लेकिन मां लीजे कि ये वाला पैसी वैस आप नहीं बनाना चाहते हैं चाहे दिये गए विकल्पों में दिये गए options में यह नहीं है कहीं तब क्या करोगे कि आप जो यहाँ वाला हूज है जो कहां आया है जो यहाँ पे आया है last में कहां आया है last में आप इसको क्या करोगे आप इसको बाई से पहले यहाँ पे हुस के पहले ही आप क्या लगा दोगे आप यहाँ पे बाई लगा दोगे तो यह आजाएगा सबसे पहले क्या आजाएगा सबसे पहले तो यह एक तरीका हो गया और यह एक तरीका हो गया जिसे आपकी जो अभी doubts हैं वो एकदम clear हो जाए फटाक से note करिए फटाफ़ट note करिए तब मैं आगे बढ़ता हूँ सरदी बहुत जादा हो गई है जिसकी वज़र से सास लेने में problem हो रही है चलो अब आगे बढ़ते हैं और आगे के points को समझते हैं examples के थ्रू examples को सीखना बड़ा जरूरी है मैं बार बार बता रहा हूँ जब dudas नहीं रहेगा तो उसका passive हम बनाएंगे दो तरीके से और जब dudas रहेगा तो उसका passive बनाएंगे एक तरीके से ठीक है ना अब जरा आप सभी लोग ध्यान दे अब जरा हम यहाँ पर कोर्षन लेते हैं पहला कोर्षन क्या है तो सबसे पहले यहाँ पर आ गया whose उसके बाद आ गया डबलू आई एफ़ वाइफ उसके बाद आ गया बई ए ए टी बिट्स और उसके बाद आ गया ह आई एम हिम होस वाइफ बिट्स हिम आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि यह जो सेंटेंस है वो इसमें डू डू डस का इस्तमाल हमने कहीं नहीं किया है और अगर नहीं किया है तो उसका आंसर कैसे बनाएंगे उसका पैसी बनेगा कितने तरीके से तो मैं बता दू कि इसका आंसर कितने तरीके से बनेगा दो तरीके से कौन सा तरीका होगा तो सबसे पहले हम आपको पहला तरीका दिखाते हैं सबसे पहले मैंने कहा कि क्या करो गया तो सबसे पहले हमेशा कितार जैसे पहले उतारते थे हूस उसको कॉपी कर लिया यहाँ पे वाइफ है तो यहाँ पे आप क्या कर लो यहाँ पे आप कर लो वाइफ यह दो हो गया यानि पहला दूसरा दोंटो क्या हो गया अगर क्या हो गया तो अब हम क्या करेंगे अगर यहाँ पह chili है तो हим इधार आएगा तो ही बनेगा और tempting क्या लगाएंगे आप इसका इस्तिमाल करेंगे और तब यहाँ पे लिखो गया भी यानि he recording क्या हो गया singular subject था तो is लगा दिया beat का क्या होगा तो यहाँ पे आप कहोगे beat का third form होता है beat ten ठीक है और last में आप क्या लगा दोगे तो last में आप लगा दोगे भाई यह आपका पहला तरीका है यह आपका पहला तरीका हो गया लेकिन अगर आपको ये option में अगर नहीं मिल रहा हो तब क्या करेंगे इसका दूसरा तरीका आप बनाओगे तो जो by last में आया है ना उस by को आप यहाँ पे पहले लगा दो क्या लगा दो यहाँ पे पहले by तब यहाँ पे क्या करो तब यहाँ पे जो जो word आपने लिखा है उस एक एक word को आप जियों कातियों क्या कर दो उस जियों कातियों उतार दो is और उसके बाद क्या गया ही बी टेन यानि by यह आपका हो गया दूसरा तरीका यह आपका हो गया पहला तरीका बस केवल by agent का difference है कि अगर by last में जाता है तो वो पहला तरीका होता है और by अगर last में नहीं लेकी जाना चाहते है तो आप who's के पहले ही लिख सकते है क्योंकि यही subject है और subject के पहले जो subject होता वो object बनता है और object लिखने से पहले आपको पैसी वैसे में by के रूप में एक agent लिखना पड़ता है ठीक है ना चलिए आप ज़रा दूसरा question लेते है दूसरा question क्या है ज़रा इसको समझ लेते है आपको एक एक चीज मैं यहाँ पे clear करना चाहूँगा कि भाई कौन सी चीजे कैसे आ रही है situation को handle करना कैसे आपके लिए easy हो सकता है तो ज़रा आप लोग समझ लीजिए सबसे पहला अगर यहाँ पे subject singular था तो आपने यहाँ पे इसके लिए क्या लगा दिया इस लगा दिया अब ज़रा हम मैं आपको दूसरा कुरसद ही दे रहा हूँ अगर माल लीजिया हो यहाँ पे लिख दिया जाए whose उसके बाद आगया son whose son उसके बाद आगया a b you abuses और उसके बाद आगया है होजस हूजस अब यहाँ पे क्या आगया है अब चातिया son son हो अचा है sons हो कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है जो रहेगा वो इसे काम तो करी लेना है अब जरा यहाँ पर Him था तो यहाँ पर क्या बना He और He के साथ क्या लिया यहाँ पर Is यहाँ पर Me है तो क्या बनेगा I और I के साथ आप क्या उज़ करेंगे अब M अगर यहाँ पर रहता Dem तो दे को बदलते, दे में योडे की सथ क्या लगाते हैं? अर लगाते, ठीक है ना? सबसे पहला तरीका अगर मैं आपको बना के बता हूँ सबसे पहले यहाँ पे WHOस को आप कॉंपी करिये हुस कॉंपी हो गये यहाँ पे sun है, यहाँ पे sun sorry यहाँ पर third from आएगा ना तो हो जाएगा ये abused इसके बाद यहाँ पर लगा दोगे by हो गए आपका answer यह बोला आपका बना दिया अपने कौंसा तरीका पहला तरीका और अगा दूसरा तरीका आपको बनाना है तो यहाँ पर पहले जो by जो last में हुआ करता था, उसको कहा लेके आ गया, उसको लेके आ जाएंगे पहले, तब यहाँ पे क्या करेंगे, तब यहाँ पे आप लिखोगे WHOSE, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे क्या करोगे, उसके बाद यहाँ पे लिखोगे Sun, उसके बाद लिखोगे यहाँ पे M, उसके बाद लिखोगे यहाँ पे आई और उसके बाद क्या लिखोगे उसके बाद लिखोगे यहाँ पे दोस्तो Abused तो यह आपके दो तरीके बढ़ गए और दोनों तरीका बहुत ही आसान है या तो भाई को आप पहले लिखो या फिर भाई को कहा लिखो लास्ट में लिखो ठीक है उमीद है passive of who's आपको समझ में आया होगा और अगर अच्छा लगे तो please वीडियो को सुरूच से लेके लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि लास्ट तक देखेंगे तो ही आपको benefit करेगा नहीं तो ये picture की तरह हो जाएगा कि बस मजा ले रहा है चोड़ रहा है मजा भी लीजिए मजा भी लीजिए और समझ भी लीजिए ठीक है दोनों का कमबो इस्तमाल करिए चलिए ठीक है दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से और सब्सक्राइब करना बिल्कुल विड़ा बोलिएगा जल्दी ही मौसम ठीक होता है तो फिर पहले की तरह लाइव आएंगे तब तब धन्यवाद